नमस्कार मैं हूँ विदिशा शांडेलिया और आप सब देख रहे हैं समाचार एक्स्प्रेस कोरोना महमारी के जडसे खात्मे के लिए फ्रंट लाइन वरकर्स को कोरोना वैक्सीन लगाई जा रही है इसी कड़ी में उपायुक्त दोक्टर प्रियंका सोनी, पुलिस अधिक्षक बल्वान सिंग राना, ACUT अंकिता चोधरी वे ASP उपासना ने नागरिक अस्पताल में कोरोना वैक्सीन लगवाया सिरम इंस्टिटूट औफ इंडिया द्वारा विक्सित कोवी शील्ड वैक्सीन 0.5 एमिल की डोज लेने के उपरांत, सभी ने आदा घंटा अब्जवेशन रूम में बिताया। इस औरान किसी के भी स्वास्ते पर कोई विप्रित प्रभाव देखने को नहीं मिला। अब्जवेशन रूम से निकलने के बाद उपायुक्त डोक्टर प्रियंका सोनी ने सभी फ्रंट लाइन वरकर से बिला किसी आश्रंका के कोवीड वैक्सीन लेने का अहवान किया। उन्होंने कहा कि प्रशासनिक सेवा में आने से पूर्व काफी समय तक उन्होंने चिकित्सक के रूप में भी अपनी सेवाई दी है। उपायुक्त ने कहा कि वैक्सीन से कोरोना को जड़ से समाप्त करने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि 28 दिन के बाद वे दोबारा से कोवीड शीर्ड वैक्सीन की डोज लेंगी। बता दे चले कि कोरोना महमारी के जड़ से खात्मे के लिए अब दूसरे चरण के को करोना वैक्सीन लगाई जा रही है इसी कड़ी मेरो उपायुक्त डॉक्र प्रियंका सोनी पुलिस अदिक्षक बल्वान सिंग्राना सहीत अन्य ने कोरोना वैक्सीन लगवाई है। आज जो वैक्सीन सेशन है हिसार में जो फ्रंट लाइन वरकर्स के लिए स्टार्ट किया गया है तो बहुत खुशी है हमें की हिसार जिले के अंदर जितने भी फ्रंट लाइन वरकर से उन्हें सरकार के तवारा ये सुपता प्रदान की गई है और बहुत ही जिस स्पीड से भारत में उपलब्द हुआ है, वो अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्दी है और आगे हम उमीद करते हैं कि लोग जो फ्रेंट लाइन वर्कर्स जिनका आज डेसिनेटर है, जिनका आज शेटूल है, उससे भी लोग आज वेक्सिनेशन कराएंगे और अपने आपको COVID से प्रटेक्शन कर पाएंगे और आज गराना एंड जोती गार्डन, अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज